Students, welcome to my class. Students, आज का हमारा चैप्टर है chapter number one, introduction to biology, और इसका टॉपिक आज हमने पढ़ना है subatomic and atomic level. Actually आज हम स्टार्ट करने लगे हैं levels of organisation of organisms, जानदारों की तंजीम के दर्जात। और इन दर्जात में सबसे पहला जो लेवल है वो है Subatomic और Atomic लेवल। चलिए जी स्टार्ट करते हैं Subatomic और Atomic लेवल को। All types of matter are made up of elements and each element contains a single kind of atoms. मादे की तमाम इकसाम एलिमेंट्स की बनी होती हैं और हर एलिमेंट एक ही तरह के एटम्स का बना होता है। The atoms are actually made up of many subatomic particles. Atoms दरअसल बहुत से Subatomic Particles के बने होते हैं। The most stable subatomic particles are electron, proton and neutron. और सबसे मुतवाज़न Subatomic Particles इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हैं। Protons and neutrons are located inside nucleus of atom. Proton और न्यूट्रॉन एटम के न्यूक्लियस में मौजूद होते हैं। While electrons orbits in shells around the nucleus, जबकि इलेक्ट्रॉन तवानाई के दर्जात यानी इलेक्ट्रॉन शेल्स में हरकत करते हैं जो कि न्यूक्लियस के गिर्द पाए जाते हैं। The number of electrons in the outermost shell determines the manner in which atoms react with each other. सबसे बैरूनी शेल में इलेक्ट्रॉन्स की तादाद मुतय्यन करती है कि एटम्स आपस में किस तरह अमल करते हैं, किस तरह रिएक्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, हमने बात की कि मादे की तमाम इकसाम एलिमेंट्स की बनी होती हैं और हर एलिमेंट एक ही तरह के एटम्स का बना हुआ है। एटम दरअसल बहुत से Subatomic Particles का बना हुआ है। Subatomic Particles कौन-कौन से हैं? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एटम के न्यूक्लियस में पाए जाते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के गिर्द मौजूद तवानाई के दर्जात यानी इलेक्ट्रॉन शेल्स में हरकत करते हैं। और वो कह रहा है कि किसी एटम के आखिरी शेल में पाए जाने वाले इलेक्ट्रॉन्स की तादाद डिसाइड करती है कि एटम आपस में किस तरह से रिएक्ट करेंगे, किस तरह से तामल करेंगे।
Out of the 92 kind of elements that occur in nature, 16 are called bioelements. फितरत में पाए जाने वाले बानवे एलिमेंट्स में से 16 को बायो एलिमेंट्स कहते हैं because these take part in making the body mass of a living organism, क्योंकि ये जानदार के अजसाम का मादा बनाने में हिस्सा लेते हैं। यानी कि फितरत में जो बानवे एलिमेंट्स पाए जाते हैं उनमें से सोलह एलिमेंट्स को बायो एलिमेंट्स कहते हैं क्योंकि ये जानदार के अजसाम का मादा बनाने में हिस्सा लेते हैं। Out of these bio elements, in bio elements में से only six make 99% of the total mass. सिर्फ छः एलिमेंट्स ऐसे हैं जो जिस्म की कमियत का 99% बनाते हैं। वो छः एलिमेंट्स कौन से हैं? वो छः एलिमेंट्स हैं जी oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium और फास्फोरस। यानी कि ये वो छः एलिमेंट्स हैं जो जिस्म की कमियत का 99% बनाते हैं। Other ten collectively make one percent of the total mass, जबकि बाकी जो 10 एलिमेंट्स हैं वो मिलकर जिस्म की कमियत का सिर्फ 1% बनाते हैं। वो 10 एलिमेंट्स कौन से हैं? उन 10 एलिमेंट्स में पोटाशियम है, sulphur, chlorine, sodium, magnesium, iron, copper, manganese, zinc और आयोडीन। यानी कि ये जो 10 एलिमेंट्स हैं जिनमें potassium, sulphur, chlorine, sodium, magnesium, iron, copper, manganese, zinc और आयोडीन शामिल है, ये 10 एलिमेंट्स मिलकर सिर्फ 1% बनाते हैं। जबकि जो 6 एलिमेंट्स हैं जिनमें oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium और फास्फोरस शामिल है, वो मिलकर 99% बनाते हैं। तो स्टूडेंट्स, हमने बात की कि फितरत में पाए जाने वाले बानवे एलिमेंट्स में से 16 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो जानदार के अजसाम का मादा बनाने में हिस्सा लेते हैं और उन 16 एलिमेंट्स को हम बायो एलिमेंट्स कहते हैं। उन 16 एलिमेंट्स में से 6 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो जिस्म की कमियत का 99% बनाते हैं। 6 एलिमेंट्स कौन से हैं? Oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium और फास्फोरस। जबकि जो बाकी 10 एलिमेंट्स हैं वो मिलकर सिर्फ जिस्म की कमियत का 1% बनाएंगे। और उन 10 एलिमेंट्स में से कौन से हैं? पोटाशियम है, सल्फर है, क्लोरीन है, sodium, magnesium, iron, copper, manganese, zinc और आयोडीन। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो 6 एलिमेंट्स 99% बनाते हैं इनकी क्या परसेंटेज है। तो इन 6 एलिमेंट्स में से ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है 65 परसेंट, दूसरे नंबर पे कार्बन है 18 परसेंट, तीसरे नंबर पे हाइड्रोजन है 10 परसेंट, चौथे नंबर पे नाइट्रोजन है 3 परसेंट, फिर कैल्शियम 2 परसेंट, फिर फास्फोरस 1 परसेंट और अदर्स जो हैं जो द, दस एलिमेंट मिलकर टोटल वन परसेंट बनाते हैं उनकी बात कर रहा है। तो यहाँ पे हमने एलिमेंट्स की इंडिविजुअल परसेंटेज देखी कि ऑक्सीजन 65 परसेंट बनाता है, कार्बन 18 परसेंट, हाइड्रोजन 10 परसेंट, नाइट्रोजन 3 परसेंट और कैल्शियम 2 परसेंट और इसी तरह फास्फोरस 1 परसेंट और बाकी जो 10 एलिमेंट्स हैं वो मिलकर 1 परसेंट बनाते हैं। स्टूडेंट्स, आज हमने सब एटॉमिक और एटॉमिक लेवल को पढ़ा। सब एटॉमिक और एटॉमिक लेवल में वो बात करता है कि मादे की तमाम इकसाम एलिमेंट्स की बनी होती हैं और हर एलिमेंट एक ही तरह के एटम्स का बना हुआ है, यानी कि ऐसे एटम्स जिनका एटॉमिक नंबर सेम हो। फिर वो कहता है कि एटम दरअसल बहुत से Subatomic Particles का बना हुआ है। सबसे मुतवाज़न Subatomic Particles electron, proton और न्यूट्रॉन हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एटम के न्यूक्लियस में पाए जाते हैं जो कि सेंटर में होता है, जबकि इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के गिर्द मौजूद तवानाई के दर्जात यानी कि शेल्स में हरकत करते हैं। और सबसे बैरूनी शेल में इलेक्ट्रॉन्स की तादाद डिसाइड करती है कि एटम्स आपस में किस तरह से रिएक्ट करते हैं, किस तरह से तामल करते हैं। फिर हमने बात की कि फितरत में पाए जाने वाले 92 एलिमेंट्स में से 16 एलिमेंट्स को बायो एलिमेंट्स कहते हैं क्योंकि ये जानदार के अजसाम का मादा बनाने में हिस्सा लेते हैं। इन 16 एलिमेंट्स में से 6 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो 99 परसेंट बनाते हैं और उन 6 एलिमेंट्स में से ऑक्सीजन 65 परसेंट बनाता है, कार्बन 18 percent, hydrogen 10 percent, nitrogen 3 percent, calcium 2 percent और फास्फोरस 1 परसेंट। और जो बाकी 10 एलिमेंट्स हैं जिनमें potassium, sulphur, chlorine, sodium, magnesium, iron, copper, manganese, zinc और आयोडीन शामिल है, ये मिलकर वन परसेंट बनाते हैं। नेक्स्ट, आज के टॉपिक से रिलेटेड हमारे क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, what are Subatomic Particles? Subatomic Particles क्या हैं? तो इसमें आप बताएंगे कि एटम बहुत से Subatomic Particles से मिलकर बना हुआ है। सबसे मुतवाज़न Subatomic Particle electron, proton और न्यूट्रॉन हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एटम के न्यूक्लियस में मौजूद होते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के गिर्द मौजूद तवानाई के दर्जात यानी शेल्स में हरकत करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है define bio elements. Bio elements की तारीफ करें तो आप बताएंगे कि फितरत में पाए जाने वाले बानवे एलिमेंट्स में से सोलह को बायो एलिमेंट्स कहते हैं, क्योंकि ये जानदार के अजसाम का मादा बनाने में हिस्सा लेते हैं। इन सोलह एलिमेंट्स में से छः एलिमेंट्स ऐसे हैं जो जिस्म की कमियत का 99 परसेंट बनाते हैं। उनमें oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium और फास्फोरस शामिल है, जबकि बाकी दस एलिमेंट्स मिलकर जिस्म की कमियत का सिर्फ वन परसेंट बनाते हैं। आपकी बुक जहां से आपने इस टॉपिक को प्रिपेयर करना है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने बात की कि Subatomic और एटॉमिक लेवल के बारे में। Subatomic और एटॉमिक लेवल में हमने सबसे पहले बात की कि एलिमेंट क्या होता है। एलिमेंट एक ही तरह के एटम से मिलकर बना हुआ है और एटम बहुत से Subatomic Particles से मिलकर बना हुआ है। Subatomic Particles electron, proton और न्यूट्रॉन हैं। वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ पे मौजूद होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एटम के न्यूक्लियस में मौजूद हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन शेल्स में हरकत करते हैं। फिर हमने बात की बायो एलिमेंट्स की कि 92 एलिमेंट्स में से 16 एलिमेंट्स ऐसे हैं जिन्हें बायो एलिमेंट्स कहते हैं। उनमें से 6 एलिमेंट 99 परसेंट बनाते हैं और बाकी जो 10 एलिमेंट हैं वो 1 परसेंट बनाते हैं। और यहाँ पे उन 6 एलिमेंट्स की परसेंटेज दी हुई है कि कौन सा एलिमेंट कितने परसेंट बनाता है। Thank you students.